हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर हम आपके लिए इंग्लिश ग्रामर का इंपॉर्टेंट नॉलेज लेकर आए हैं। आज की जो हमारी क्लास होगी उसका नाम है introduction of basic English part second, जिसमें हम clause के बारे में विस्तार से जानने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। clause clause होती क्या है? clause को हिंदी में हम उपवाक्य बोलते हैं। A group of words that has its own subject and predicate and it is a part of the sentence is called clause. शब्दों का एक ऐसा समूह जिसका खुद का अपना सब्जेक्ट होता है, प्रेडिकेट होता है, साथ ही एक वाक्य या सेंटेंस का हिस्सा होता है, उसे हम clause कहते हैं। नीचे एग्जांपल दिया है, उससे बेटर समझ पाएँगे। If he comes here comma we shall help him. देखो इसमें दो क्लॉजेस आई हुई हैं। If he comes here एक clause है, कॉमा के बाद we shall help him दूसरी clause है। If he comes here we shall help him, यदि वो यहाँ आता है तो हम उसकी क्या करेंगे, हम तो हम उसकी मदद करेंगे। यदि वो यहाँ आता है तो हम उसकी मदद करेंगे। इस प्रकार से इसका मीनिंग निकलता है। तो फर्स्ट वाली clause में जो इफ़ दिया हुआ है, इफ़ एक कंजक्शन है। जो कंजक्शन का काम क्या होता है? The word that join two or more than two letters, words, phrases, clauses, idioms, proverb, maxim and saying and sentences is called a conjunction. ऐसा वर्ड जो दो या दो से अधिक लेटर्स को जोड़ता है, वर्ड्स को जोड़ता है, फ्रेजेस को जोड़ता है, क्लॉजेस को जोड़ता है, इडियम्स को जोड़ता है, प्रोवर्ब्स को जोड़ता है, मैक्सिम्स को जोड़ता है, सेंटेंसेस को जोड़ता है, वाक्यों को जोड़ता है, उसे हम कंजक्शन कहते हैं। इसके बाद जो ही आया हुआ है, ही एक सब्जेक्ट है। इसके बाद जो शेष पार्ट है कम्स here, वो एक प्रेडिकेट होता है पूरा का पूरा। इसके बाद जो सेकंड वाला पार्ट है, हमारा सेकंड clause है, कॉमा के बाद वाला पार्ट, इसमें बी एक सब्जेक्ट है। इसके बाद जो शेष पार्ट बचता है उसे हम प्रेडिकेट बोलते हैं। तो फर्स्ट वाली clause कंजक्शन से स्टार्ट हुई है, that's why it is a subordinate clause. और कॉमा के बाद वाली जो clause है वो विदाउट कंजक्शन आई हुई है, साथ ही इंडिपेंडेंट है वो, तो वो, वो वाली clause, बाद वाली clause हमारी प्रिंसिपल clause हो जाती है। आई होप आप समझ रहे होंगे। नीचे और एक एग्जांपल दिया उससे और समझ पाएँगे। I can not see because it is very dark. तो इसमें भी दो पार्ट्स आए हुए हैं। आई कैन नॉट सी तक एक पार्ट हो जाता है, इसके बाद फोर बिकॉज एक कंजक्शन है, इसके बाद इट इज़ वेरी डार्क दूसरा पार्ट है। आई कैन नॉट सी एक पार्ट है, for because it is very dark दूसरा पार्ट है। देखो यहाँ पे फोर ऑब्लिक बिकॉज करके दिया, बिकॉज करके दिया हुआ है, या तो आप फोर कंजक्शन का यूज कर सकते हैं या बिकॉज कंजक्शन का यूज कर सकते हैं, दोनों कंजक्शन सुटेबल हैं यहाँ पर। तो हमारी जो फर्स्ट वाली clause है उसमें आई क्या है, एक सब्जेक्ट है, इसके बाद जो शेष पार्ट बचता है कैन नॉट सी, वो एक प्रेडिकेट का काम करता है। तो फर्स्ट वाली clause जो है वो विदाउट कंजक्शन है, साथ ही साथ इंडिपेंडेंट है, that's why it is a principal clause. इसके बाद जो हमारी बाद वाली clause है वो फोर बिकॉज कंजक्शन है, वो कंजक्शन उसके जस्ट पहले आया हुआ है, कंजक्शन के साथ आई हुई है, that's why it is a subordinate clause. इसमें इट क्या है, देखो एक सब्जेक्ट का काम करता है।
इट और there English में क्या होते हैं? इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट का काम करते हैं। भाई ये किसी न किसी चीज़ को इंट्रोड्यूस करते हैं। जैसे यहाँ पे it is very dark, it dark अंधेरे को इंट्रोड्यूस कर रहा है यहाँ पे। I can not see four because it is very dark, मैं देख नहीं सकता क्योंकि यहाँ बहुत अंधेरा है। तो इट और देयर क्या होते हैं? इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, जो किसी न किसी को इंट्रोड्यूस करते हैं। यहाँ पे डार्क को it introduce करता है, तो इट क्या है? एक सब्जेक्ट है। इसके बाद जो शेष पार्ट बचा हुआ है वो एक प्रेडिकेट है। तो बाद वाला जो हमारा पार्ट है, बाद वाली जो clause है वो कंजक्शन के साथ आई हुई है, that's why it is a subordinate clause. इसके जस्ट पहले जो हमारी फर्स्ट clause आई हुई है आई कैन नॉट सी, ये विदाउट कंजक्शन आई हुई है, साथ ही इंडिपेंडेंट है, that's why it is a principal clause. I hope आप समझ पा रहे होंगे। इसके बाद देखो कुछ types होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में क्लॉजेस के। There are three kinds of clause in English language. English language में थ्री types clause होते हैं। कौन कौन से? Principal clause, subordinate clause and coordinate clause. जान लेते हैं प्रिंसिपल clause क्या होती है। The clause that has its own complete sense and it is not dependent on any other clause for its meaning is called a principal clause. ऐसी clause जिसका खुद का अपना पूरा अर्थ होता है, साथ ही अपने अर्थ के लिए, अपने मीनिंग के लिए किसी दूसरी clause पर डिपेंडेंट नहीं होती है, उसे हम प्रिंसिपल clause बोलते हैं, उसे हम मुख्य उपवाक्य बोलते हैं। और करके दिया हुआ है the clause that does not have any conjunction is called a principal clause. या फिर ऐसी clause जो विदाउट कंजक्शन, जिसके साथ कोई कंजक्शन नहीं आया हुआ है, उसे हम प्रिंसिपल clause कहते हैं। ऐसी clause जिसके साथ कोई कंजक्शन नहीं आता है उसे हम प्रिंसिपल clause कहते हैं। सबऑर्डिनेट clause दी है। सबऑर्डिनेट clause क्या होती है? The clause that doesn't have its own complete sense and it is dependent on principal clause for its meaning is called a subordinate clause. ऐसी clause जिसका अपना पूरा अर्थ नहीं होता है, ये अपने पूरे अर्थ को पाने के लिए प्रिंसिपल clause पर, मुख्य उपवाक्य पर निर्भर होती है, उसे हम सबऑर्डिनेट clause कहते हैं। ऐसी clause जिसका अपना पूरा अर्थ नहीं होता है, ये अपने पूरे अर्थ को पाने के लिए प्रिंसिपल clause पर डिपेंडेंट होती है, उसे हम सबऑर्डिनेट clause कहते हैं। और करके बीच में दिया हुआ the clause that start with conjunction is called a subordinate clause. ऐसी clause जो कंजक्शन से स्टार्ट होती है उसे हम सबऑर्डिनेट clause बोलते हैं। वहीं दूसरी तरफ ऐसी clause जो विदाउट कंजक्शन आए, इंडिपेंडेंट हो, उसे हम प्रिंसिपल clause बोलते हैं। ओके, उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे।
एग्जाम्पल देख एग्जाम्पल देख लेते हैं।
I shall not let you go unless you tell me the secret. मैं आपको जाने नहीं दूँगा जब तक कि आप मुझे सीक्रेट नहीं बताते, रहस्य नहीं बताते। तो देख लेते इसमें I shall not let you go तक एक, एक पार्ट है, एक clause है। इसके बाद अनलेस एक कंजक्शन होता है, तो unless you tell me the secret एक अनदर clause है। तो इसमें दो क्लॉजेस, क्लॉजेस आई हुई जिसमें I shall not let you go without conjunction है, तो ये हमारी क्या है, एक प्रिंसिपल clause होती है। इसके बाद जो कंजक्शन से स्टार्ट हुई है unless you tell me the secret, ये क्या है, ये एक सबऑर्डिनेट clause है। इसमें प्रिंसिपल clause पहले आई हुई है, सबऑर्डिनेट clause बाद में आई हुई है। ओके, उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। इसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, if he ask me I shall tell him the fact. यदि वो मुझसे पूछता है तो मैं उससे फैक्ट बताऊंगा। इसमें देखो इफ़ एक कंजक्शन है, that's why जो फर्स्ट वाली हमारी clause है वो क्या है, सबऑर्डिनेट clause है, और जो कॉमा के बाद वाली जो clause है I shall tell him the fact, वो एक हमारी क्या है, प्रिंसिपल clause है, because it is, uh, without conjunction है, that's why it is a principal clause. इसके बाद देख लेते हैं कोऑर्डिनेट clause. कोऑर्डिनेट clause क्या होती है, the clause that is similar और equivalent to another clause, principal और subordinate clause, it is called coordinate clause of the clause. ऐसी clause जो किसी अन्य प्रिंसिपल clause या सबऑर्डिनेट clause के समान ही होती है उसे हम coordinate clause of the clause कहते हैं। भाई जब दो clause, दो सेम clause किसी सेंटेंस में आ रही हो तो जो फर्स्ट वाली clause होती है वो आ, उसके एक्चुअल नाम से हम उसको जानते हैं, और जो बाद वाली clause होती है उसको हम coordinate clause of that clause कहते हैं। जैसे सपोज किसी सेंटेंस में टू क्लॉजेस आई हुई हैं, पहली प्रिंसिपल clause है, बाद वाली भी प्रिंसिपल clause है, तो फर्स्ट वाली को तो हम प्रिंसिपल clause ही उसके एक्चुअल नाम से जानेंगे, लेकिन जो बाद वाली हमारी प्रिंसिपल clause है उसको प्रिंसिपल clause ने कह के उसको हम coordinate clause of the principal clause कहेंगे। ओके, एग्जाम्पल से देख लेते हैं। When he reached Delhi and he saw his friend he became very happy. देखो इसमें हमने इस जो ये सेंटेंस लिखा हुआ है इसमें हमने इसको हमने पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। When he reached Delhi and saw his friend he became very happy. तो व्हेन क्या एक कंजक्शन है, तो फर्स्ट वाला जो हमारा पार्ट है when he reached Delhi, इसमें when conjunction है, that's why it is a subordinate clause. इसके बाद एंड एक एंड भी एक क्या है, कंजक्शन है। And when he saw his friend, यहाँ पे व्हेन ही क्या एक हिडन है, छुपा हुआ अंडरस्टूड है, ये हमें समझना होगा। अगर हम when he saw यहाँ पर भी लिखते when he reach Delhi and when he saw his friend, अगर हम यहाँ पर भी when he saw लिखते तो एक सुपरफ्लुअस यूज हो जाता है। हमने आपको पहले ही बताया है कि जहाँ हम अनवांटेड वर्ड्स को लिखते हैं वही सुपरफ्लुअस यूज होता है। जब मैं, जहाँ हमें वर्ड्स की आवश्यकता नहीं है फिर भी हम वहाँ पे वर्ड्स लिखते हैं तो वो एक सुपरफ्लुअस यूज ऑफ वर्ड्स हो जाता है। तो अगर हम यहाँ पे ऐसे लिखते हैं when he reach Delhi and when he saw his friend, तो एक सुपरफ्लुअस यूज हो जाएगा वो। इसी प्रकार से हमने इस प्रकार से इसको लिखा है, when he reach Delhi एक clause हो गई, and saw his friend another clause है, कॉमा के बाद एक बाद में और एक और clause आई है, ही बिकेम वेरी हैप्पी। तो जो हमारी फर्स्ट वाली clause है वो कंजक्शन से स्टार्ट होती है, that's why it is a subordinate clause. इसके जस्ट सेकंड वाली जो clause है वो भी एक कंजक्शन से स्टार्ट होती है, तो ये भी एक हमारी क्या सबऑर्डिनेट clause है, लेकिन इसको हमने सबऑर्डिनेट clause नहीं कहेंगे, इसको हम कहेंगे coordinate clause of the subordinate clause. हमने आपको पहले ही बताया, जब हमारी किसी जब किसी सेंटेंस में दो सेम क्लॉजेस आ रही हैं तो हम पहली वाली clause को उसके एक्चुअल नाम से जानेंगे और बाद वाली clause को coordinate clause of that clause के नाम से जानेंगे। जिस प्रकार से इस सेंटेंस में हम देख पा रहे हैं, फर्स्ट वाली clause हमारी सबऑर्डिनेट clause है, इसके जस्ट बगल में भी, इस बगल में या फिर इसके जस्ट आगे भी एक सबऑर्डिनेट clause है। तो पहली वाली को तो हम सबऑर्डिनेट clause ही कहेंगे, उसकी जो आगे वाली clause है उसको हम coordinate clause of the subordinate clause कहेंगे। तो ये हमारी जो कोऑर्डिनेट clause है वो बाद वाली जो सेकंड वाली clause है वो हमारी coordinate clause of the subordinate clause कहलाएगी। उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे। इसके बाद कोमा के बाद जो clause दी है, ही बिकेम वेरी हैप्पी, क्या है ये एक इंडिपेंडेंट clause है, इसके साथ कोई भी कंजक्शन नहीं आया हुआ, that's why it is a principal clause. इसके बाद देखो इसी एग्जाम्पल को हमने पहले एक प्रिंसिपल clause, इसके बाद सबऑर्डिनेट clause, सबऑर्डिनेट clause लिखकर बताया आपको। जब हम किस, किसी भी clause को जब हम सबऑर्डिनेट clause को किसी भी सेंटेंस में जब हम सबऑर्डिनेट clause को पहले लिखते हैं, प्रिंसिपल clause को बाद में लिखते हैं, तो हमें बीच में कॉमा का यूज करना पड़ता है। लेकिन अगर हम प्रिंसिपल clause को पहले लिखते हैं, बाद में सबऑर्डिनेट clause को लिखते हैं, तो हमें कॉमा का यूज नहीं करना पड़ता, क्योंकि वहाँ पर फिर बीच में एक कंजक्शन वर्ड आता है। ओके, जैसे ही बिकेम वेरी हैप्पी, यहाँ पे यहाँ तक एक clause है, प्रिंसिपल clause है, जो कि इंडिपेंडेंट clause है, बिकॉज ना तो ये किसी किस ना तो इसके जस्ट पहले कोई कंजक्शन आया हुआ है और ना ही ये किसी पे डिपेंडेंट है। इसके बाद when he reached Delhi and saw his friend, ये दोनों की दोनों क्या है अपनी सबऑर्डिनेट clause है। तो पहली वाली को तो हमने सबऑर्डिनेट clause बोल दिया, लेकिन बाद में भी जो सबऑर्डिनेट clause आ रही है उसको हम सबऑर्डिनेट clause ना कह के हम उसको coordinate clause of the subordinate subordinate clause के नाम से जानेंगे। आई होप आप समझ पाए होंगे। दोस्तों ये पार्ट सेकंड था इंट्रोडक्शन ऑफ बेसिक इंग्लिश का। आई होप आप सबको ये बेहतर समझ आएगा। दोस्तों आप हमें रिस्पॉन्स करते रहिए कमेंट के माध्यम से, हमें लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करिए ताकि वो भी पूरा नॉलेज ले पाएँ। Okay, thank you.